मध्यम मृदा, यह मृदा भारी दोमटी, हल्की दोमट व सामान्य दोमट मिट्टियों का सम्मिलित रूप है। यह तीन प्रकार की है, दोमट मोटी दोमट, हल्की दोमट और दोमट मृदा। मोटी दोमट नूंह और फिरोजपुर झिरका के नीचे क्षेत्र में पाई जाती है। हल्की दोमट, यह मृदा गुरुग्राम के उत्तरी उत्तरी भाग तथा अम्बाला के दक्षिणी पश्चिमी भाग तथा मध्य रेवाड़ी में पाई जाती है। दोमट मृदा राज्य मध्यवर्ती भाग में पाई जाती है। जींद, कैथल, पानीपत, सोनीपत, गुरुग्राम, कुरुक्षेत्र आदि क्षेत्रों में पाई जाती है। पर्याप्त वर्षा होने पर यहाँ फसल अच्छी हो जाती है। सामान्य मृदा, यह मृदा यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, करनाल, पानीपत, सोनीपत, फरीदाबाद में पाई जाती है। यह प्रतिवर्ष बाढ़ का पानी आने के कारण नवीन जलोढ़ का जमाव हो जाता है, उसे खादर कहते हैं। पुराने जलोढ़ को बांगर कहा जाता है। यह मृदा सूखने पर कठोर बन जाती है। इसमें चावल, गेहूं, गन्ने की फसल अच्छी होती है। भारी तथा बहुत भारी मृदा, यह मुख्यतः थानेसर, कुरुक्षेत्र, जगाधरी, फतेहाबाद में पाई जाती है। इस मृदा को ढाकर के नाम से जाना जाता है। इसमें गेहूं, चावल, जौ, कपास की फसल अच्छी होती है। थानेसर व फतेहाबाद में घग्गर के क्षेत्र में सोलर नामक कठोर चिका मृदा पाई जाती है। शिवालिक गिरिपाद चट्टानी मृदा, शिवालिक पंचकूला, यमुनानगर, कालका, जगाधरी, अम्बाला आदि के क्षेत्रों में पाई जाती है। गिरिपादीय मृदा कालका व नारायणगढ़ की तहसीलों में इसे घर या कंघी मृदा कहते हैं। चट्टानी मृदा हरियाणा के दक्षिणी भाग में अरावली पर्वत के क्षेत्र में पथरीली व रेतीली मृदा पाई जाती है। यह मृदा कम उपजाऊ होती है। हरियाणा में मृदा अपरदन, हरियाणा के मृदा अपरदन मुख्यतः जल व वायु के द्वारा होता है। मृदा अपरदन द्वारा ऊपर उपजाऊ परत नष्ट हो जाती है। मृदा अपरदन को रेंगती मृत्यु भी कहा जाता है। हरियाणा की कृषि, हरियाणा भारत का कृषि प्रधान राज्य है। यह की अर्थव्यवस्था लगभग कृषि पर आधारित है। हरियाणा की छियासी प्रतिशत भूमि कृषि के योग्य है। कृषि जलवायु क्षेत्र, हरियाणा की जलवायु शुष्क अर्ध शुष्क है। यहाँ पर औसत वर्षा पैंतालीस सेंटीमीटर होती है और कुल वर्षा का लगभग सत्तर प्रतिशत वर्षा जुलाई से सितंबर के बीच में होती है तथा जनवरी से फरवरी में जो वर्षा होती है वो पश्चिमी विक्षोभों के कारण होती है। जलवायु के क्षेत्र पर आधारित आधार पर राज्य को दो भागों में बांटा गया है, उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र। हरियाणा की में फसलें, हरियाणा में मुख्य रूप से दो प्रकार की फसलें बोई जाती हैं, रबी की फसल और खरीफ की फसल। रबी की फसल इसमें स्थानीय भाषा में आषाढ़ की फसल भी कहा जाता है। इस फसल को अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है, मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है। जैसे गेहूं, जौ, चना, मटर, आलू, राई।
गेहूँ भारत में सबसे ज़्यादा गेहूँ उत्तर प्रदेश, दूसरा नंबर पंजाब के बाद हरियाणा का तीसरा नंबर तीसरा स्थान आता है। हरियाणा में सबसे ज़्यादा गेहूँ सिरसा ज़िले में होती है। इसके बाद फतेहाबाद, हिसार, जींद, भिवानी, कैथल, करनाल आदि जिलों में होता है। प्रदेश में अधिक उगाई जाने वाली फसल गेहूँ, दूसरे नंबर पर चावल, जो हरियाणा में जो मुख्यतः हिसार से भिवानी क्षेत्र तथा मृदा गुरुग्राम जिलों में होता है। सरसों, इसका उत्पादन मुख्य रूप से महेंद्रगढ़, भिवानी, हिसार, झज्जर, गुरुग्राम तथा फरीदाबाद में होता है। चना, इसकी खेती हरियाणा के पश्चिमी हिस्सों में की जाती है तथा हरियाणा में सबसे चना हरियाणा में चना सिरसा ज़िले में होता है। इसके फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, रेवाड़ी आदि क्षेत्रों में होता है। खरीफ की फसल, इसे स्थानीय भाषा में सावणी फसल बोला जाता है। इस फसल में जून जुलाई में बोया जाता है और अक्टूबर नवंबर में काट लिया जाता है। जैसे चावल, कपास, ज्वार, मक्का, बाजरा। चावल चावल की खेती हरियाणा के उत्तरी पूर्वी व मध्यवर्ती भागों में की जाती है। हरियाणा का बासमती चावल में पूरे भारत का पहला स्थान आता है। बासमती चावल हरियाणा के करनाल ज़िले में होता है तथा करनाल, कुरुक्षेत्र, कैथल, जींद में संयुक्त रूप से धान का कटोरा भी कहा जाता है। भारत में सबसे ज़्यादा चावल पश्चिम बंगाल में होता है। हरियाणा में चावल का कटोरा करनाल को कहा जाता है। करनाल के लिए दोमट मिट्टी उपयुक्त होती है। मक्का, इस फसल के लिए पानी की ज़रूरत कम पड़ती है तथा हरियाणा के अम्बाला, कुरुक्षेत्र, यमुनानगर, रोहतक ज़िले में होता है। बाजरा, हरियाणा में बाजरे का उत्पादन पश्चिमी भाग में होता है। हरियाणा में सबसे ज़्यादा बाजरा भिवानी ज़िले में होता है। उसके बाद सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, जींद, रेवाड़ी और महेंद्रगढ़ में होता है। ज्वार रोहतक ज़िले में होता है। कपास, हरियाणा में दो प्रकार की कपास पैदा होती है, अमेरिकन कपास और देसी कपास। हरियाणा में कपास का उत्पादन मुख्यतः मुख्य रूप से सिरसा, फतेहाबाद फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, रोहतक, जींद में होती है। कपास को सफ़ेद सोना भी कहा जाता है। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है। गन्ना, गन्ने का उत्पादन हरियाणा के उत्तरी पूर्वी भाग तथा हरियाणा में गन्ना सबसे ज़्यादा यमुनानगर ज़िले में होता है। इसके बाद अम्बाला, कुरुक्षेत्र, रोहतक, करनाल, सोनीपत में गन्ने का उत्पादन होता है। गन्ने के लिए सबसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। गन्ने के लिए वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए। जायद फसलें रबी की कटाई व खरीफ की बुआई से पहले तरबूज, खीरा, ककड़ी आदि फल उत्कृष्टता केंद्र भागियाना सिरसा में स्थित है। यह परियोजना बागवानी से संबंधित है। फल सब्जियां फसल का उत्पादन सिरसा गेहूं, कपास, आंवला सबसे ज़्यादा होता है। भिवानी बाजरा, चना और मोटा अनाज होता है। महेंद्रगढ़ सरसों होता है। सरसों। गुरुग्राम में मेथी, प्याज, गेंदा फूल का उत्पादन होता है। फरीदाबाद रजनीगंधा व ग्लोडियोलस फूल ग्लोडियोलस के फूल होते हैं। रोहतक में ज्वार होती है। सोनीपत खुम्फी फूल गोभी, बेर, खट्टे फल, रसदार फल होते हैं। पानीपत गुलाब की पैदावार होती है। सोनीपत में गुरुग्राम और कैथल करनाल में चावल, अमरूद, लहसुन और कुकुरबिट्स होता है। यमुनानगर में हल्दी, काली मिर्च, गन्ना सबसे ज़्यादा होता है। पंचकूला में मक्का होता है। अम्बाला में सूरजमुखी का फूल और आम, कुरुक्षेत्र धनिया, आलू सबसे ज़्यादा होता है। सबसे कम फल व सब्जियों का उत्पादन महेंद्रगढ़ में होता है। फूलों की मंडी व प्रथम एग्री बिजनेस स्कूल गुरुग्राम में है। एशिया की दूसरी सबसे बड़ी अनाज मंडी लाडवा कुरुक्षेत्र में है। पशुपालन कहाँ ज़्यादा पाए जाते हैं? सबसे ज़्यादा पशु हिसार गौशाला सिरसा में भैंस, जींद में घोड़े, करनाल में गधे, खच्चर, भिवानी में।